नमस्कार दोस्तों, ExamDream में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, जो भी लोग उत्तर प्रदेश पुलिस में भर्ती का इंतजार कर रहे हैं उनके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है कि उत्तर प्रदेश पुलिस में एक नई भर्ती बहुत ही जल्द आने वाली है, जिसका कई लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। ये है उत्तर प्रदेश पुलिस में उप निरीक्षक गोपनीय, पुलिस सहायक उप निरीक्षक लिपिक और पुलिस सहायक उप निरीक्षक लेखा के, मतलब UP SI ASI ministerial की वैकेंसी जो है आपकी नई वैकेंसी फिर से आने वाली है। यहाँ पर आप इस नोटिफिकेशन को देख सकते हैं। इसके अलावा आप एक और चीज़ जान लीजिए कि जो पिछली भर्ती थी इसकी, जिसका रिटन एग्जाम 4 दिसंबर 2021 में और 5 दिसंबर 2021 में हुआ था, उसकी आंसर की भी आज जारी हुई है, तो आप इसको देख सकते हैं। पर जो बच्चे नई भर्ती का इंतजार कर रहे हैं उनके लिए देखिए ये बहुत बड़ी खुशखबरी कि उनकी नई वैकेंसी बहुत जल्द आने वाली है, तो वो उसकी तैयारी में लग जाएँ, इसकी तैयारी में लग जाएँ। और इसका जो नोटिफिकेशन उसको भी नहीं निकाला गया, बल्कि उसको निकालने के लिए जो ओपन टेंडर है उसको भी जारी किया गया है, मतलब प्राइवेट कंपनीज को निविदाएँ आमंत्रित करने के लिए। तो चलिए इस पीडीएफ को ओपन करके देखते हैं। तो हम लोग पीडीएफ को ओपन करके इसके अंदर आ चुके हैं। विज्ञप्ति, उत्तर प्रदेश पुलिस में पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय के 66 पदों, पुलिस सहायक उप निरीक्षक लिपिक के 143 पदों एवं पुलिस सहायक उप निरीक्षक लेखा के 34 पदों को सीधी भर्ती से भरे जाने हेतु ओपन टेंडर के माध्यम से निविदाएं आमंत्रित किए जाने के संबंध में। और इसकी आप डेट देख सकते हैं, बिल्कुल करंट डेट है 31 मार्च 2022 की। तो ये जो ओपन टेंडर के माध्यम से प्राइवेट कंपनीज़ को टेंडर देने के लिए इसमें इन्वाइट किया गया है। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है अब ये है कि देखिए, पुलिस उपनिरीक्षक गोपनीय के लिए 66 पद हैं आपके, 66 पद हैं, और पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लिपिक के लिए 143 पद हैं और पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लेखा के लिए 34 पद हैं। तो इसकी जो वैकेंसी 2020 में आई, सॉरी 2021 में आई थी, तो उसमें अगर किसी बच्चे का भी मतलब कि परफॉर्मेंस कुछ लो रहा हो या फिर उसको लग रहा है उसको सिलेक्शन नहीं होने वाला है, तो उनके लिए भी एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी रहने वाली है, क्योंकि आपकी जब ये नई वैकेंसी आ रही है तो आप इसमें अच्छे से तैयारी कर सकते हैं और फिर से अपना एग्ज़ाम दे सकते हैं इसमें और अपनी सफलता को सुनिश्चित कर सकते हैं। इसके अलावा आप इसको नीचे देखेंगे तो इसमें यही सब बताया गया कि उत्तर प्रदेश पुलिस में पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय के 66 पदों, पुलिस सहायक उप निरीक्षक लिपिक के 143 पदों में पुलिस सहायक उप निरीक्षक लेखा के 34 पदों को सीधी भर्ती से भरे जाने के लिए ओपन टेंडर के माध्यम से कार्यदायी संस्थाओं को निविदाएं प्रस्तुत करने हेतु आमंत्रित किया जाता है। तो इसके लिए जो लिपिक संवर्ग है इसके लिए सब इन्वाइट किया गया टेंडर के लिए। और 25 अप्रैल 2022 को प्रातः 10 बजे से अपराह्न 2 बजे के मध्य तक बोर्ड में उपस्थित होकर प्रस्तुत होना सुनिश्चित करें। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो आपका UP SI SI ministerial है इसके लिए भी मतलब कि टेंडर हो रहा है, और जो आपका यूपी पुलिस कांस्टेबल 26,744 है उसके लिए भी जो टेंडर प्रक्रिया है वो सब चल रही है। तो उसमें टेंडर की प्रक्रिया में जो कुछ भी अपडेट्स होंगे यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए वो हम आपको इन्फॉर्म करते रहेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिससे कि ऐसे कोई भी अपडेट्स हो तो हम आपको इन्फॉर्म करते रहें और आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो सबसे बड़ी बात आज की यही थी दोस्तों कि आपकी UP SI ASI M की वैकेंसी आ रही है।
तो इसके लिए आप तैयारी करने के लिए अभी से जुट जाएं। आपसे पिछली वैकेंसी में जो भी चूक रह गई हो, इस वैकेंसी में आपसे चूक नहीं होनी चाहिए और इस बार नई वैकेंसी में आपको मतलब सिलेक्शन लेना ही लेना है। तो आप इसकी तैयारी में जुट जाएं। आपको ये इन्फॉर्मेशन देनी थी। वीडियो देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और ऐसी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।